Hello friends, welcome to Study4Goals. मैं राजकुमार आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में computer से महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि JSSC CGL में डेढ़ सौ प्रश्न पूछे जाते हैं, उनमें से बीस प्रश्न केवल computer से ही रहते हैं। तो इस दृष्टि से S4G team के द्वारा computer का सीरीज लगातार आ रहे हैं, तो इसे आप जरूर देखें। तो फ्रेंड्स, आज के पहले प्रश्न की ओर चलते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है, प्रिंट के लिए कौन सा मेन्यू चुना जाता है? तो प्रिंट के लिए इसको समझने से पहले मैं, मैं बता दूं कुछ कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस या एक्सेल किसी को भी आप ओपन करेंगे तो उसमें फाइल दिखेगा, ठीक है। तो फाइल के अंदर print, save page, new file open, new new page open, ये सारे ऑप्शन उसमें दिखते हैं। और अगर जैसे ही आप प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो आप प्रिंट वाले पेज पे आप पहुंच जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से देखेंगे कि प्रिंट के लिए कौन सा मेन्यू चुना जाता है, तो फाइल मेन्यू, ठीक है। इसका शॉर्टकट की भी है, कंट्रोल पी दबाएंगे तो आप प्रिंट कर सकते हैं, ठीक है। आज का दूसरा प्रश्न है फ्रेंड्स, फाइल एक्सटेंशन इस्तेमाल किया जाता है। तो फाइल एक्सटेंशन इस्तेमाल किया जाता है फाइल के प्रकारों को पहचानने के लिए, ठीक है। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अगर Corel Draw, Microsoft Office, Excel, ये सारे को आप एक ही computer में यूज कर रहे हैं और सारे डॉक्यूमेंट्स को आप सेव करते जा रहे हैं, तो कौन किसका फाइल है तो ये नहीं पता चलता। लेकिन एक्सटेंशन अगर रहा तो जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का आप कुछ डॉक्यूमेंट्स बनाए, उसको सेव किए तो डी ओ सी लिखा रहता है, तो इससे पता चल जाता है ये माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का है। एक्सेल का कुछ डॉक्यूमेंट्स बनाए तो उसको सेव किए तो एक्स एल एस लिखा हुआ रहता है, तो इससे पता चल जाता है वो एक्सेल का है। तो एक्सटेंशन बहुत ही उपयोगी है computer में फाइल को सेव अगर किया जाए या करने पे, ठीक है। आज का तीसरा प्रश्न है, computer आंकड़ों को अशुद्धि को कहा जाता है, तो computer इसे बग कहा जाता है। आज का चौथा प्रश्न है, ब्राउजर है, तो ब्राउजर इंटरनेट पर वेब पेज सर्च करने वाला सॉफ्टवेयर है, ठीक है। इसके अंतर्गत देखेंगे तो क्रोम, मोजिला और फायर मोजिला फायरफॉक्स, ये सारे ब्राउजर आते हैं। फ्रेंड्स, आज का पांचवा प्रश्न है, यूपीएस का कार्य क्या है? तो यूपीएस का कार्य है तो जैसे कि आजकल आधुनिक युग में तो देखेंगे अधिकतर यहाँ लैपटॉप हो गए, लेकिन पहले और अभी भी है computer में फ्रेंड्स, अगर आप कुछ वर्क कर रहे हैं और अचानक लाइट कट जाता है तो जितने भी आप वर्क किए वो computer ऑफ हो जाते हैं, ठीक है। यानी वो लॉग आउट होने के बाद सारे जितना भी वर्क किए वो वो बेकार चले जाते हैं। तो अगर आप यूपीएस का यूज करते हैं तो अगर लाइट चले भी जाते हैं तो उससे कोई परेशानी नहीं होती है, आप उसे आराम से सेव कर सकते हैं। तो इस प्रकार से इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी।
आज का छठा प्रश्न है, computer में एक ही समय पर एक से अधिक माध्यमों के प्रयोग का तरीका कहलाता है मल्टीमीडिया। आज का सातवां प्रश्न है, सीएडी का तात्पर्य है, तो सीएडी का तात्पर्य है computer एडेड डिवाइस डिजाइन। आज का आठवां प्रश्न है, computer का मुख्य पटल को कहा जाता है, तो computer के मुख्य पटल को मदरबोर्ड कहा जाता है। इसका एक्सप्लेनेशन जानेंगे कि मदरबोर्ड प्लास्टिक का एक बना पीसीबी होता है जिस पर धातु की एक पतली रेखाएँ बनी रहती है। computer के विभिन्न इलेक्ट्रॉनिक उपकरण मदरबोर्ड में ही लगे रहते हैं, अतः इसे मुख्य पटल कहा जाता है। आज का नौवां प्रश्न है, computer में प्रिंट रिव्यू को देखने के लिए कौन सा की का इस्तेमाल किया जाता है, तो F control plus F two दबाएंगे तो प्रिंट प्रीव्यू देख सकते हैं। आज का दसवां प्रश्न है, जब आप अपने computer में कोई नया प्रोग्राम इंस्टॉल करते हैं तो वह किस मेन्यू में जुड़ता है, तो ऑल प्रोग्राम मेन्यू में जुड़ता है। आज का ग्यारहवां प्रश्न, फ्रेंड ग्यारहवां प्रश्न पढ़ने से पहले मैं बता दूं कि अभी तक आप मेरे S4G का ऐप इंस्टॉल नहीं किए हैं तो आप प्ले स्टोर में जाकर Study4Goals सर्च कर आप उसे अवश्य इंस्टॉल करें। इसमें पीडीएफ या कोई स्टडी से रिलेटेड कोई भी पीडीएफ हो या नोट्स हो तो उसमें दिए जाएंगे, तो आप इसे अवश्य इंस्टॉल करें। आज का ग्यारहवां प्रश्न है, हाइपरलिंक को कीबोर्ड द्वारा करने के लिए शॉर्टकट की का प्रयोग किया जाता है, तो इसके लिए कंट्रोल आप के दबाएंगे तो हाइपरलिंक खुल जाएगा, ठीक है। और शॉर्टकट की कुछ बारे में जानेंगे तो कंट्रोल जेड से तो आप लोग जानते होंगे अंडू, कंट्रोल वाई से रिडू और कंट्रोल we से पेस्ट, कंट्रोल सी से कॉपी और कंट्रोल एक्स से कट किया जाता है और कंट्रोल you से अंडरलाइन किया जाता है। जैसे कि इसको अंडरलाइन करना है तो इसको सिलेक्ट करके कंट्रोल, कंट्रोल you दबाएंगे तो वो अंडरलाइन हो जाएगा, ठीक है। कंट्रोल एस से टेक्स्ट को रिप्लेस किया जाता है, अगर कुछ गलत है तो उसमें और कुछ रिप्लेस करना है तो कंट्रोल एच दबाएंगे तो हो जाएगा। कंट्रोल एफ दबाने से टेक्स्ट को सर्च करना नहीं खोजता है, ठीक है। आज का बारहवां प्रश्न है, सी बेसिक कोबोल और जावा भाषा का उदाहरण है, तो हाई लेवल लैंग्वेज का उदाहरण है। आज का तेरहवां प्रश्न है, कीबोर्ड में कुल फंक्शन की होते हैं, तो कीबोर्ड में कुल बारह फंक्शन की होते हैं। आज का तेरहवां चौदहवां प्रश्न है, कीबोर्ड में शिफ्ट की कितनी संख्याएं होती है, तो दो संख्या। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं एक लेफ्ट हैंड साइड एक राइट हैंड साइड तरफ होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से दो शिफ्ट की होते हैं। आज का पंद्रहवां प्रश्न है फ्रेंड्स, स्कैनर स्कैन करता है तो टेक्स्ट और पिक्चर को दोनों को यानी कि स्कैन करता है। इस प्रकार से इसका right answer option number C हो जाता है। आज का सोलहवां प्रश्न है, भारत में इंटरनेट सेवा की शुरुआत कब हुई, तो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को शुरुआत की गई। आज का सत्रहवां प्रश्न है, आउटपुट क्या है, तो आउटपुट वह जो प्रोसेसर को यूजर में यूजर यूजर से मिले, ठीक है, वह जो प्रोसेसर को यूजर से मिले उसे आउटपुट कहा जाता है। आज का फ्रेंड्स अठारहवां प्रश्न है, निम्न में से कौन सी computer की मात्रक की इकाई है? तो जैसा कि आप लोग जानते होंगे किलोबाइट, गीगाबाइट, मेगाबाइट ये सब computer की इकाई है, लेकिन सीबी है ये computer की मात्रक इकाई नहीं है। तो इस, इस प्रकार से इसका right answer option number B हो जाता है। आज का उन्नीसवां प्रश्न है, computer में गणन करने की पहली इकाई है तो जीरो से स्टार्ट होता है, ठीक है। और आज का बीसवां और अंतिम प्रश्न है, आठ डिजिट के बाइनरी नंबर को कहते हैं, तो इसके बाइनरी नंबर को कहते हैं बाइट, ठीक है। फ्रेंड्स अभी तक आप मेरे टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो आप टेलीग्राम में जाकर S4G सर्च कर आप उससे ज़रूर जुड़े, क्योंकि इसमें पीडीएफ और कुछ वैसे इम्पोर्टेंट नोट्स और क्विजेस करवाए जाते हैं। ये फ्रेंड्स अगर आप अभी तक बुक नहीं, ये बुक को परचेस नहीं किए तो आप इसे अवश्य परचेस करें, जैसे CGL और जैसे एग्जाम के लिए बहुत ही लाभदायक होंगे। फ्रेंड्स अगर किसी प्रकार से कोई दिक्कत हो या किसी प्रकार से क्वारी हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम में राजकुमार के नाम से फॉलो कर आप कोई भी क्वारी हो तो आप मुझे पूछ सकते हैं। तो Study4Goals से जुड़ने के लिए धन्यवाद।